जोखिम नहीं लेना मना है। काफी लोग अपने जीवन में जोखिम नहीं लेते, उनको डर लगता है धंधे में जोखिम लेना मतलब risk लेना, या अपने नौकरी में risk लेना, या कोई भी काम में risk लेना, उनको बहुत ही घबराहट पैदा करने वाला वैसा होता है। उनको लगता नहीं कि अपन समझो वहाँ जोखिम लिया और वहाँ असफलता आ गई तो फिर लोग क्या कहेंगे, मेरा क्या होगा, पैसे चले जाएंगे, क्या होगा, ऐसा उनको लगता रहता है और फिर वो जोखिम लेते ही नहीं। आपको पता है कि जोखिम नहीं लेना ये सबसे बड़ी जोखिम है। So take bigger risk is not taking risk at all, ऐसा बोला जाता है। तो जोखिम ले लो, जो होगा वो देख के देखेंगे। तो जोखिम जब लेना है तो आप अपने आप को कुछ सवाल करो और उसके जवाब देखो क्या आते हैं। तो तो पहला सवाल है कि समझो मैंने ये जोखिम लिया, समझो मैंने risk लिया, तो बुरे से बुरा क्या होगा, मतलब वर्स्ट कम वर्स्ट क्या होगा, बुरे से बुरा क्या होगा। हो सकता है कि पैसे चले जाएंगे, हो सकता है कि मैं बैंकरप्ट हो जाऊंगा, हो सकता है कि मेरे लोगों से झगड़े हो जाएंगे, मेरी पार्टनरशिप टूट जाएंगी, रास्ते पे आ जाएंगे, बहुत बड़ा कर्जा हो जाएगा, घर में झगड़े होंगे, घर में पटेंगे नहीं, मिसेस पत्नी निकल जाएंगे, पैसा नहीं है, तो मतलब क्या होगा भाई, बुरे से बुरा क्या होगा। मैं हरदम बोलता हूं कि भाई आप जब धंधा चालू करते हैं तो ये देखो कि एक साल तक समझो वो धंधा चलता नहीं है और आपको एक साल तक लॉस आता है, तो क्या अपने आप को आप सस्टेन कर सकते हो? उतने आपके पास में रिजर्व है क्या? और उतने रिजर्व फंड आपके पास में होंगे तो risk ले लो, कोई चिंता नहीं। उतना भी नहीं होगा तो बुरे से बुरे क्या बुरा बुरे से बुरा क्या होगा उसकी एक लिस्ट बनाओ, बुरे से बुरा क्या होगा, वर्स्ट कम वर्स्ट। और दूसरा सवाल अपने आप को यह करो कि समझो मैं risk नहीं लेता हूं और जैसा चल रहा है वैसा ही चलने देता हूं, तो फिर बुरे से बुरा क्या होगा। हो सकता है कि मैंने risk नहीं लिया, जैसा है वैसा चलने दिया, स्टेटस को रखा, तो चार साल पांच साल बाद में मुझे बहुत बेकार लगेगा कि मैंने risk लेना चाहिए था, मैंने क्यों नहीं risk लिया, मैं बहुत डर गया, मेरी काफी सारे मौके हाथ से निकल गए। तो बुरे से बुरा क्या होता है कि जो चल रहा हो चलने वो चलने देना पड़ता है या और खराब हो जाता है। तो ये दो सवाल यदि आप अपने आप को पूछते हैं, उसकी लिस्ट बनाते हैं, दोनों तरफ देखते हैं कि प्रोज एंड कॉन्स क्या है, और जिसमें फायदे ज़्यादा है नुकसान कम है, वो आप एक्शन लेते हैं तो आपको आगे चलने के लिए रास्ता खुल जाएगा।
तो ये हमने देखना जरूरी है कि भाई hope for the best and prepare for the worst, ऐसा बोला जाता है कि भाई आशा करो कि अच्छे से अच्छा हो जाएगा और अपनी तैयारी करो कि बुरे से बुरा होगा तो क्या करना। और ये आप करते हैं तो आप कोई भी सिचुएशन का, कोई भी वास्तविकता वास्तविकता जो है उसका सामना, कोई भी सिचुएशन है उसका सामना आप कर सकोगे बिना डरे हुए। देखो, जिनको जिनको बहुत बड़े सफ, बहुत बड़ी सफलता मिली उन्होंने risk लिए। ऐसा हो जाता है कि नो risk नो गेन। तो आपको यदि बड़ा गेन चाहिए तो आपको risk तो लेनी पड़ेगी ही पड़ेगी, और risk नहीं लेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। फिर जो चल रहा है वैसा चलते चलते रहेगा। तो जिंदगी में आप डेफिनेटली risk लो, और हम बोलते हैं कैलकुलेटेड risk लो, इसको बोलते हैं कैलकुलेटेड risk, मतलब एकदम ही रास्ते पे नहीं आएंगे वैसा। समझो धंधा नहीं चलता है तो क्या होगा, एट the most आपको वापस नौकरी पे जाना पड़ेगा, और क्या होगा, दूसरा धंधा ढूंढना पड़ेगा, कोई और धंधे के ऊपर नौकरी पकड़नी पड़ेगी, जो भी है वो, या ओरिजिनल नौकरी जो है वो लेनी पड़ेगी, जो भी है वो करना पड़ेगा। पर risk नहीं लेंगे तो आगे कुछ होने वाला है नहीं। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो, स्पेशली जो लोग बॉर्डर लाइन पे है, बॉर्डर पे है और जो risk नहीं लेना चाहते हैं वो आपके दोस्त होंगे, उनको स्पेशली वीडियो शेयर करो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.